एक बेकाबू थार दा कहर देखा नू मिले जिसने की डिवाइडर तपदे होई दुझे पासे जाके एक बाइक सवार नू टकर मार दीती ते हाथ से देविच बाइक सवार दी मौत होगे यह हलाकि किया जारे कि जदो एक हाथ सा वाप रहा ता थार ने एक अवारा मौत हो गई है ता दास्तिये कि एक अनक दर्दनाक हाथ सा करनाल देविच वाप रहा है जिते की पहला था एक बेकाबू थार ने डिवाइडर टप दे होई दुझे पासे जाके बाइक नू टकर मारी जिस तो बात क्या जारे कि उसने एक अवारा पशुनू वी टकर मारी ह जिस दे कारण उस दी वी मौके ते ही मौत हो गई है हलाकि जानकारी मुताबिक क्या जा रहा है कि हाथ सा देर रात नू वाप रहा है जदो बाइक स्वार अपने कम तो कर वापिस जा रहा है सीता रस्त दे विची थार ने उसनो टकर मार देती हलाकि हाथ से दिया तस्वीर प्रशावी समने आयानि जजदे विच्छ साफ देख्या जा सकता है कि जो बाइक है और बिल्कुल ही बुरे तरीके नार चकना चूर हो गया है ते दुझे पासे जो थार है उसदा अगला हिसा बुरे तरीके नार नुक्सान नहीं किया है फिरहाल थार चलक मोके तो फरार है पर समोके दे उते पहुंची है ते मामले दिजाच किती जा रही है खरी करके घर जा रहे थे अपने जी याँ कि शेफ्ट को था मुझी थी चैसेक्टर में नांको तो गांजा पर जाते है तो शादीर है जैस्वोंचे भी एइंक तो काहां रहते हैं तो सारनपूर मेर्ट इंडे याजियों रहते थे यह ने टे चीने रहते थे परिवार नह तो मोट साइकल वाले की बता रहे हैं दुखत मोत हो गई है जो भी कारवाई बनेगी एक नंदी की भी मौत होगी है पता रहे हैं जो पशू है और जो मुरी तक है उसको बोड़ी को पहुचा दिया कि होस्पिटल सर नहीं अभी कारवाई चल रही है मिले की डिवाईडर तपदे हो मिले तुच्छे पासे जा के एक बायक स्वार नू टककर मार दी थी, ते हाथ से दे विच बाइक स्वार धी मौथ हो गईए, रहा कि क्या जा रहा है ज़तो ़े थार्ण के पहला ठाज आप थार ने एक अवाथम पशुनूवी टककर भाइए जिस दी वी मोके ते ही मौत हो गई है तादास दिये कि एक प्यानक दर्दनाक हाथसा करनाल दे विच वाप रहा है जिते कि पहला था एक बेकाबू थार ने डिवाइडर टप दे होए दुझे पास से जाके बाइक नू टकर मारी जिस तो बात क्या जा रहा है कि उसने एक पिस जा रहा है सीता रस्त दे विच थार ने उसनों टकर मार देती हालाकि हाल से दिया तस्वीरा भी सामड़े आईया ने जजदे विच साफ देखा जा सकता है कि जो बाइक है और बिल्कुल ही बुरे तरीके नाल चकना चूर हो गया है ते दुझे पास से जो थार है उस का अगला हिसा पुरे तरीके नाल नुक्सान नयाक है फिर हाल थार चलक मोके तो फरार है पर उस मोके दे उते पहुंची है ते मामले दिजांच किती जा रही है यह एक फर्म है यही उद्राम जी है जो सेक्टर 35 रास रेजिडेंसी में निवास करते हैं और उनका हमारा जो काम है कंपनी का वो एमजोन और फिल्पकार्ट में गाड़िया चलती है तो हमारे जो टीम है हमारा यही है जोनल ओफिस हमने करनाल में बनाया हुआ है स्यो थी सक्टर 9 में उसी में डेव शेप्ट में हमारे साथ काम करते थे नोकरी करके घर जा रहे थे हाँ जी यरकेश नकयों आदते हैं मनलब भी दो पूर नहीं रहता है यह यह पर बाफर नहीं रहती तोότε मैं पोतिने रहते वो डिवाइडर को क्रोज करके दूसरी साइड आ गई और आगे से बाइक वाला आया हुआ था उसके साथ टक्र लगई तो मोट साइकल वाले की बता रहे हैं दुखत मोत हो गई है जो भी कारवाई बनेगी एक बैल की भी मोत हो गई है उसकी कारवाई करेंगी एक नंदी की मोत हो यह बता रहे हैं जो पशू है हाँ एक पशू है और जो मृतक है उसको यह बोड़ी को पहुचा दिया कि होस्पिटल सर नहीं अभी कारवाई चल रही है तो यह कहां का रहने वाला है क्या नामे उसका यूपी कर रहने वाला है नागल सारनपुर यूप्तरपडेश क रहने वाला है कितनी उमर है सर उमर है सर अभी पता निचल रहे हैं तो बोड़ी को पोस्टम के लिए बिच्वा रहे हैं सर नावाली कहा लड़का तो गाड़ी चला रहा है तो अभी कुछ पता निचला है वह मुटकेश कर रहे है